अगर आपके पास भी कोई ऑनलाइन कोर्स है और आप उसे सेल करना चाहते हो तो सबसे बड़ा चैलेंज जो हमारे सामने आता है वो ये है कि हम अपने कोर्सेज को किस platform पे सेल करें जहां पर इंडियन पेमेंट गेटवेज के थ्रू हम पेमेंट भी एक्सेप्ट कर सकें। अलॉन्ग विद that एक ऐसा फीचर भी होना चाहिए कि आपके स्टूडेंट्स उन वीडियोस को डाउनलोड ना कर सकें, जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो लॉगिन करके कोर्स को एक्सेस कर पाएँ। सो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा कौन सा एलएमएस है जो इंडियन पेमेंट गेटवेज को सपोर्ट करता है। कस्टमर्स के साथ यानी स्टूडेंट्स के साथ आप मैसेजिंग कर सकते हो, अलॉन्ग विद that अपने कोर्स के कंटेंट को सिक्योर रख सकते हो और बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स हैं जिसकी हेल्प से आप अपने ऑनलाइन कोर्स के बिजनेस को बहुत जल्दी ग्रो कर पाओगे। सो, मेरा नाम है SaddamKassim, मैं ऑलमोस्ट सिक्स मंथ से अपने ऑनलाइन कोर्सेज सेल कर रहा हूँ। अभी तक तकरीबन बीस से बाईस हज़ार ऑनलाइन कोर्स की कॉपीज़ को सेल कर चुका हूँ। अगर मैं कर सकता हूँ that means आप भी कर सकते हो। सो, इस वीडियो को थोड़ा पेशेंस के साथ में देखिएगा, फास्ट फॉरवर्डिंग मत कीजिएगा, क्योंकि ऑनलाइन कोर्स सेलिंग का बिजनेस बहुत कमाल का है, बहुत अच्छा बिजनेस है, अच्छे खासे आप पैसे कमाते हो, लेकिन इसके लिए आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटजी को फॉलो करना पड़ेगा। So without further delays let's start this video and we can check कि कौन सा platform सबसे बेस्ट है। सो, मैं अपने ऑनलाइन कोर्सेज को सेल करने के लिए यूज़ करता हूँ Graphy. Graphy एक कमाल का एलएमएस platform है। सिंपली आपको वेबसाइट ओपन करनी है saddamkassim dot com then forward slash G R A P H Y. ये मेरा रेफरल लिंक है, इसके थ्रू आपको कुछ डिस्काउंट भी मिलने वाला है। सो आगे मैं एक कूपन कोड भी आपको शेयर करूंगा। Graphy एक कमाल का platform है। अब एक चीज़ आप अपने माइंड से बिल्कुल डिलीट कर दीजिए। आप चाहते तो हो कि आपके कोर्सेज की सेल्स आसमान को छू जाएं, बट एक्चुअल में आपको ये भी लगता है कि मेरा एक रुपये भी इन्वेस्ट ना हो, बट ऐसा बिल्कुल होता नहीं है, क्योंकि ऑनलाइन कोर्स सेलिंग एक ऑनलाइन बिजनेस है और हर बिजनेस में कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि हमें यहाँ पर एलएमएस में इन्वेस्ट करना होता है, एक अच्छा platform चाहिए जो हमारे कोर्स वीडियोज़ को होस्ट कर सके, यूज़र्स को या स्टूडेंट्स को अच्छा इंटरफेस प्रोवाइड कर सके, सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके, स्पीड प्रोवाइड कर सके। सो इसलिए हम एक अच्छे एलएमएस में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जैसे कि Graphy. दूसरी चीज़ है, जैसे कि आप मान लीजिए अपने कोर्सेज के लिए एड्स चलवाओगे, फेसबुक ऐड चलाओगे, आप इंस्टाग्राम ऐड चलाओगे, गूगल ऐड चलाओगे, यूट्यूब पे ऐड चलाओगे, तो भाई इनके लिए भी आपको इन्वेस्टमेंट तो करना होता है ना। स्टार्टिंग में मैं आपसे ये नहीं कहूँगा हर platform पे ऐड चलाओ, या आपका जो भी मैकेनिज्म है जिसके थ्रू आप मार्केटिंग करने वाले हो, बट उसमें भी कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। और मैं आपसे कुछ भी छुपाऊंगा नहीं, जिस तरह से मैंने स्टार्ट किया है, जिस तरह से मेरे कोर्सेज की सेल्स होती हैं, सेम वही चीज़ें मैं भी आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर बेसिकली हम Graphy में थोड़ा इन्वेस्टमेंट करेंगे ताकि हम मंथली बेसिस पे या ईयरली बेसिस पे एलएमएस को ले सकें और उसके ऊपर अपने कंटेंट को अपलोड करेंगे। सो यहाँ पर हम Graphy के होम पेज को एक बार एक्सप्लोर कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी बड़े बड़े एजुकेटर्स हैं, कंपनीज हैं जो ऑनलाइन कोर्सेज सेल करती हैं, मेंटरशिप प्रोग्राम्स प्रोवाइड करते हैं, उनके लोगो यहाँ पर मूव कर रहे हैं।
Built for every type of course, यानी आप किसी भी तरह के कोर्स को यहाँ पर होस्ट कर सकते हो और बहुत अच्छे और ईजी वे में अपने स्टूडेंट्स को एड्रेस भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे कमाल के फीचर्स हैं, जैसे schedule your courses as you like. That means आप ड्रिप कंटेंट कर सकते हो। आप चाहते हो कि चार लेक्चर्स हैं, जिस दिन स्टूडेंट एनरोल करेगा उसके फर्स्ट डे पहला लेक्चर एक्टिवेट होना चाहिए, नेक्स्ट डे ऑटोमेटिकली दूसरा लेक्चर एक्टिवेट हो जाए, and then third and then fourth. तो that is what we call drip content. तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। Protect your content, that means आपका जो इतनी मेहनत से बनाया हुआ कंटेंट है, वीडियो कोर्स है, पीडीएफ है, वो 100% सिक्योर रहेगा। जब तक आप नहीं चाहोगे तब तक यूज़र उसे डाउनलोड नहीं कर सकता। साथ ही साथ में लाइव सेशंस आप कर सकते हो और ये platform ऑलमोस्ट हर तरह के मीडिया फाइल को सपोर्ट करता है, जैसे आप Quizzes Create कर सकते हैं, Assignments Create कर सकते हैं, पीडीएफ फाइल्स आप अपलोड कर सकते हो और भी काफ़ी तरह की मीडिया फाइल्स, जिप फाइल्स को अपलोड करवा सकते हो अपनी ऑडियंस के लिए। सबसे अच्छी बात इस platform की ये है कि जब आप इनके प्रीमियम प्लान को एनरोल करते हो तो आपको एक Mobile App भी मिलता है, यानी आप अपनी ऑडियंस को वेबसाइट के थ्रू तो ट्रेनिंग प्रोवाइड कर ही सकते हो, साथ ही साथ में आपकी ऑडियंस Mobile App को डाउनलोड करके वहां पर भी लॉगिन करके कोर्स के वीडियो लेक्चर्स को और अदर कंटेंट को एक्सेस कर सकती है। सो ये फीचर बहुत अच्छा है जो कि आपको किसी और अदर platform पर नहीं मिलने वाला है। आप ब्यूटीफुल लैंडिंग पेजेस Create कर सकते हो अपने कोर्स के लिए और इसके लिए आपको किसी भी तरह के कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। सब कुछ ड्रैग एंड ड्रॉप बेस्ड होता है। और सबसे अच्छा फीचर जो मुझे Graphy का लगता है वो ये है कि हम अपने कस्टम डोमेन को यहाँ पर लिंक करवा सकते हैं, यानी ऑडियंस को मालूम ही नहीं चलता है कभी कि एक्चुअल में कौन से platform पे कोर्स सेल हो रहा है। सो राइट now आपको मालूम ही होगा मेरी वेबसाइट है W P C L S dot com. So ये बेसिकली मेरा खुद का कस्टम डोमेन है और ये पूरी वेबसाइट Graphy पे बनी हुई है, यानी बैकएंड में Graphy यूज़ होता है बट डोमेन मेरा खुद का है यहाँ पर। तो ये कमाल का फीचर आपको इस platform पे मिल जाता है कि आप अपना कस्टम डोमेन लिंक कर सकते हो। दूसरा सबसे यूजफुल फीचर इसमें यह है कि इंटीग्रेटेड पेमेंट सिस्टम है, यानी अगर आपकी ऑडियंस सिर्फ इंडियन बेस्ड है, आप इंडियन पेमेंट गेटवे के थ्रू पेमेंट एक्सेप्ट करना चाहते हो तो आपको अलग से कोई प्लगइन वगैरह डाउनलोड करके इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली रेजर पे पे अकाउंट Create कर लीजिए और Graphy में आप अपनी मर्चेंट की वगैरह डाल करके इस platform को अपने पेमेंट गेटवे से लिंक करवा सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको कुछ ही मिनट्स में दिखाने वाला हूँ कि एक्चुअल में हमें किस तरह से करना है। अब हम चलते हैं प्राइसिंग पेज पे और चेक करते हैं कि इनके प्राइसिंग प्लान्स किस टाइप के हैं और स्टार्टिंग में आपको कौन सा प्लान चूज करना चाहिए। सो बेसिकली यहाँ पे मंथली एंड एनुअल दोनों प्लान्स अवेलेबल हैं। जैसा बिलिंग साइकिल आपको सुटेबल लगे आप उस हिसाब से यहाँ पे एनरोल कर सकते हो। अगर आप मंथली एनरोल करोगे यानी हर मंथ अगर आप पेमेंट करना चाहते हो तो ये आपको थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है। वेयर एज अगर आप एनुअल लेते हो तो उस केस में एक मंथ की फीस आपकी बच जाती है, प्लस अभी मैं आपको एक कूपन कोड भी शेयर करने वाला हूं जिसकी हेल्प से आपको 20% का एक्स्ट्रा Discount भी मिलेगा, वेदर आप मंथली साइन अप करते हो या एनुअल पे साइन अप करोगे। सो मंथली में हम चेक कर लेते हैं, three four nine nine rupees per month का इनका प्राइस है, जिसमें आपको कोर्स सेलिंग के सारे फीचर्स मिल जाते हैं। अलॉन्ग विद that आप अनलिमिटेड कोर्सेज को यहाँ पे होस्ट करके सेल कर सकते हो, यानी मान लीजिए आपके पास चार कोर्सेज हैं अलग अलग, एक एसईओ का है, एक वर्डप्रेस का है, एक फिटनेस से रिलेटेड है, इस तरह के काफ़ी सारे कोर्सेज हैं, तो वो सब आप यहाँ पे सेल कर सकते हो, इसका कोई लिमिटेशन नहीं है। आप अनलिमिटेड वीडियो लेक्चर्स को अपलोड कर सकते हो, यहाँ पे आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिलता है, मतलब इट रियली डजेंट मैटर कि आपके वीडियो का साइज़ क्या है, आप जितने चाहें उतने वीडियो लेक्चर्स यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। कस्टम पेमेंट गेटवे का ऑप्शन है, आप अपने नीड के अकॉर्डिंग जो भी पेमेंट गेटवे को इंटीग्रेट करना चाहो वो यहाँ पे कर सकते हो। लाइव क्लासेस आप कंडक्ट कर सकते हो with 300 users at the same time. Now इस बेसिक प्लान में आपकी वेबसाइट के जस्ट नीचे लिखा रहेगा पावर्ड बाय Graphy, जो कि वेबसाइट का क्रेडिट है। अगर आपको ये नहीं चाहिए तो इस केस में आपको फिर अपग्रेड करना पड़ेगा अपने प्लान को। फिलहाल स्टार्टिंग में बेसिक प्लान ठीक है। ईमेल और फ़ोन सपोर्ट आपको मिल जाता है। इस प्लान में आप कस्टम डोमेन भी लिंक कर सकते हो। दैट मीन्स अगर आपके पास कोई भी आपका अपना कस्टम डोमेन है तो वो आप लिंक करवा सकते हो इस प्लान में। ये भी काफ़ी बड़ी रिक्वायरमेंट है आज की डेट में। फिर यहाँ पर बेसिक इंटीग्रेशन हम कर सकते हैं, यानी ज़ेपियर से, पैबली से, फेसबुक से, गूगल से, इन सारे Third-Party App को हम इंटीग्रेट कर सकते हैं अपने Graphy के अकाउंट से। और इस प्लान में आपको 10,000 एक्टिव लर्नर्स तक की फैसिलिटी मिलती है। और यहाँ पर हमें एक एंड्रॉयड या आईओएस ऐप भी मिल जाता है अपने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए। वेयरएज काफ़ी सारे और भी अदर यहाँ पे प्लान्स अवेलेबल हैं, आप उनके फीचर्स वगैरह देख सकते हो। जो भी आपकी नीड के अकॉर्डिंग सुटेबल है उस प्लान को आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हो। तो लेट्स से हम बेसिक प्लान यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सिंपली गेट इट स्टार्टेड पे हमें क्लिक करना होगा। ओके, ना यहाँ पर आप या तो गूगल के थ्रू यानी जीमेल के थ्रू अकाउंट क्रिएट कर सकते हो या फिर आप फेसबुक के थ्रू भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। अदरवाइज आप मैनुअल अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे एंटर करके भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे गूगल के थ्रू अकाउंट क्रिएट करूँगा। Let's click on continue with Google. Here we go. So हमारा अकाउंट देखिए क्रिएट हो चुका है। नाउ यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। So let me type in my mobile number. Okay, now यहाँ पर देखिए क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, are you an individual creator और पार्ट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। अगर आप एक इंडिविजुअल इंस्ट्रक्टर हो तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करोगे I am an individual creator. अगर आप किसी कंपनी के बिहाफ पे अकाउंट क्रिएट कर रहे हो then you have to choose this option. Right now मैं यहाँ पे चूज करूँगा I am an individual creator. Then after we need to click on continue. Okay, अब यहाँ पर आप अपना फोटो अपलोड कर सकते हो। So let's click on this camera icon. Okay, so मैंने फोटो अपना अपलोड कर लिया, इसका प्रीव्यू यहाँ पे जनरेट हो चुका है। आप अपने स्कूल का नाम यहाँ पे दे सकते हो। अब स्कूल से आप कंफ्यूज मत होना, ये बेसिकली आपकी वेबसाइट का नाम हो सकता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल डिजिटल मेंटर 24/7, ऐसा कुछ हम नाम यहाँ पे दे सकते हैं। What are your courses about, basically आप किस टाइप के कोर्स बना रहे हो, वो कोर्स किससे रिलेटेड हैं। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम सेलेक्ट कर सकते हैं सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी, अगर आप वर्डप्रेस या वेबसाइट डेवलपमेंट सिखा रहे हो। बाकी काफ़ी सारी यहाँ पे कैटेगरीज अवेलेबल हैं, जैसे कि फिटनेस और हेल्थ से रिलेटेड है। अगर आप जिम वगैरह ट्रेनर हो और आप Online Courses जिम से रिलेटेड बना रहे हो तो उस केस में आप हेल्थ एंड फिटनेस भी यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। After that we need to click on continue. Okay, now यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस आ गए, जैसे व्हाट्स योर प्रोफेशन, तो हम यहाँ पे अपना प्रोफेशन सेलेक्ट कर सकते हैं, just like YouTube and influencer. Are you already teaching, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो सुटेबल ऑप्शन जैसा आपके लिए ठीक है। मैं फिलहाल यहाँ पे चूज़ करूँगा yes I am already teaching via online courses.
And what's your audience size. Starting के टाइम पे हो सकता है आपके पास कोई भी ऑडियंस ना हो, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करो zero to one thousand and then we need to click on continue. Okay, after that देखिए ये आपका डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। You need to click on accept cookies. Now इस चैट बॉक्स को फिलहाल हम यहाँ पे बंद कर देते हैं। अब ये वो इंटरफेस है जहाँ से आप अपने कोर्सेज वगैरह को बहुत ईजिली Create कर सकते हो और अपलोड भी कर सकते हो। यहाँ पर आप देखो at the very top SaddamKassim then nine five four nine dot on Graphy dot com, ये बेसिकली एक सब डोमेन आपको अलॉट हो गया है। जब तक आप अपना कस्टम डोमेन इस platform से लिंक नहीं करोगे तब तक आप इस कस्टम सब डोमेन को यूज़ करके अपनी ऑडियंस को एनरोल करवा सकते हो। मैं एक बार आपको इसको प्राइवेट विंडो में ओपन करके दिखाता हूँ कि एक्चुअल में किस तरह से इसका इंटरफेस दिखाई देगा। ओके, सो ये बेसिकली मेरा अभी Graphy के ऊपर एक you know page बन चुका है जहां पर मैं अपने कोर्सेज वगैरह को अपलोड कर सकता हूं। राइट now मैंने कोई कोर्स Create किया नहीं है, that is the reason यहाँ पे लिख करके आ रहा है your published courses for sale will appear here. यहाँ पे लॉगिन इंटीग्रेटेड बटन है, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे लॉगिन का पॉपअप आ जाएगा और यहाँ पर एडमिन का ईमेल डिस्प्ले होता है। वेल, इस पॉपअप को एंड इस विंडो को फिलहाल हम यहाँ पे बंद कर देते हैं। अभी ये तो हमने एक फ्रेश अकाउंट Create किया है, बट मैं आपको अपने real W P C L S account यानी Graphy अकाउंट में लॉगिन करके दिखाता हूँ कि एक्चुअल में हमने किस तरह से कोर्सेज को Create किया है और जितने भी फीचर्स Graphy में हैं वो सारे फीचर्स हम वन बाय वन एक्सप्लोर करेंगे। सो, ये है W P C L S dot com जहाँ पर मैं अपने online courses को सेल करता हूँ और ये पेज कम्प्लीटली होस्टेड है Graphy पर। ये काफ़ी ब्यूटीफुल से मैंने लैंडिंग पेज यहाँ पर Create किया हुआ है अपनी ऑडियंस के लिए और मोस्टली मेरे तीन कोर्सेज हैं यहाँ पर, जैसे कि वर्डप्रेस मास्टरी कोर्स है, अमेजन एफिलिएट कोर्स है, ब्लॉगिंग एंड एफिलिएट मार्केटिंग का कोर्स है। सो कोर्सेज की लिस्टिंग यहाँ पर हो रखी है और इसके बाद जितने भी कंटेंट आप चाहें वो यहाँ पर डिस्प्ले करवा सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपने एल एम एस की बैकएंड में लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में किस टाइप से हमने कोर्सेज को Create किया हुआ है और कैसे मैं अपना पूरा ऑनलाइन कोर्स का बिजनेस मैनेज करता हूँ। तो यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पर बटन दिया हुआ है लॉगिन का, let's click on it. Now we can simply log in into our account. Okay, जैसे ही हम लॉगिन कर लेते हैं टॉप राइट कॉर्नर पे एक नया मेन्यू मिल जाता है डैशबोर्ड का। ये है मेरा प्रोफाइल पिक्चर। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद ड्रॉप डाउन आ गया। We need to click on my profile. So ये बेसिकली बैकएंड पैनल ओपन हो चुका है जहां से हम पूरे के पूरे कोर्स के कंटेंट को मैनेज करते हैं और ये है मेरी real profile. So left hand side पे काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि गेटिंग स्टार्टेड है, रिपोर्ट्स है, content, users, engagement, design, marketing, काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसकी हेल्प से आप अपने ऑनलाइन कोर्स के बिजनेस को बहुत आगे तक ले जा सकते हो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम चलते हैं कंटेंट वाले टैब पे। रिपोर्ट्स पे बाद में आएंगे, सबसे पहले चलेंगे कंटेंट पे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कोर्सेज है, पैकेजेस है, एसेट लाइब्रेरी और काफ़ी सारे और भी ऑप्शंस हैं। हमारे सबसे काम का ऑप्शन है courses. Let's click on it. So basically इस सेक्शन से आप जितने भी कोर्सेज सेल करने वाले हो वो आप यहाँ पर Create करते हो। जैसे कि राइट now मेरे पास चार लाइव कोर्सेज हैं, एक 14 डेज वर्डप्रेस चैलेंज है, इसके बाद ब्लॉगिंग और एफिलिएट मार्केटिंग का कोर्स है, फिर अमेजन एफिलिएट मार्केटिंग कोर्स है and WordPress freelancing mastery course है।
सो ये चार कोर्सेज तो पब्लिश्ड हैं। इसके बाद दो कोर्सेज मेरे आने वाले हैं जो कि आप यहाँ देख सकते हो अनपब्लिश्ड है, यानी ये फ्रंट पेज पे डिस्प्ले नहीं होते हैं क्योंकि इन्हें मैंने अभी तक पब्लिश नहीं किया है। अब नया कोर्स Create करना है, it's really very very simple. First of all आप देखो टॉप राइट कॉर्नर पे Create कोर्स का ऑप्शन है, इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ये पॉपअप आ जाएगा। नाउ आप अपने कोर्स का नाम यहाँ पे एंटर कर सकते हो और ये नाम आप बाद में चेंज भी कर सकते हो। लेट्स से मैं आने वाले टाइम पे कोर्स लेकर के आने वाला हूँ एसईओ का, तो हम यहाँ पे टाइटल डाल देंगे SEO mastery course, rank your website on Google's page number one. इस टाइप से आप कुछ भी टाइटल यहाँ पे डाल सकते हो। आफ्टर that instructor, यानी इस कोर्स का इंस्ट्रक्टर कौन होने वाला है। सो बेसिकली आप खुद ही अपने कोर्स के इंस्ट्रक्टर हो गए, तो यहाँ पे आप अपना नाम टाइप करोगे S A double D M, जो भी आपका नाम है, तो यहाँ पर डिस्प्ले में आपका नाम भी आ जाएगा। सिंपली आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। बाकी शो एडवांस्ड ऑप्शंस पे हम जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ एडवांस्ड ऑप्शन आता है, जैसे क्या आप इस कोर्स को मेमोरी कार्ड में शिप करने वाले हो। ऑफ कोर्स नहीं करेंगे, इस ऑप्शन को छोड़ देते हैं and then we can click on submit. Okay, अब जैसे ही आप सबमिट करोगे ये पैनल ओपन हो गया। बेसिकली इसे हम कहते हैं कोर्स बिल्डर। यहाँ से हम अपने पूरे कोर्स को Create कर सकते हैं, यानी लेक्चर्स Create करेंगे, उसमें कंटेंट को अपलोड करेंगे, सेक्शन बाय सेक्शन हम पूरे कोर्स को यहाँ पे Create कर देते हैं। तो सबसे पहला काम हमें करना है कोर्स कवर, यानी कि हमारे कोर्स का जो थंबनेल होने वाला है, बेसिकली जो मेन फीचर्ड इमेज होगी वो हम यहाँ पर सेट करेंगे। सो कोर्स कवर पे चलते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो साइज़ दिया हुआ 600 बाय 400 पिक्सल का ये होना चाहिए। तो फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, जो ऑलरेडी हमारे पास एग्जिस्टिंग इमेज है उसे अपलोड कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए वर्डप्रेस का ही मेरे पास ऑलरेडी इमेज पड़ा हुआ है सेम साइज़ का। सो यहाँ पर जैसे कि ले लेते हैं ब्लॉगिंग एफिलिएट मार्केटिंग कोर्स की एक फीचर्ड इमेज है, आप देख सकते हो साइज़ 600 बाय 400 है। इसे सिंपली आप ओपन करोगे तो यहाँ पर बेस्ट डिस्प्ले होती है। Let's click on upload. Okay, तो ये हमारी फीचर्ड इमेज आ गई। इसके बाद अब ऐड न्यू चैप्टर पे क्लिक करेंगे। अब Graphy में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं जो कि आपको अदर एलएमएस में नहीं मिलेंगे। जैसे कि आप एक चैप्टर में पीडीएफ फाइल डिस्प्ले करवाना चाहते हो तो वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो। आप वीडियो कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो, ऑडियो है, आप चाहें तो कोई फाइल वगैरह भी यूज़र के लिए प्रोवाइड करवा सकते हो, जैसे यूज़र डाउनलोड कर पाएगा लॉगिन करके। इसके बाद आप चाहें तो सिंपल एक हेडिंग पुट कर सकते हैं, टेक्स्ट पुट कर सकते हो, आप एक लिंक यहाँ पर पुट कर सकते हो, क्विज Create कर सकते हो, live test, live class, assignment form, बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। मतलब Graphy वाकई एक वन एंड ओनली टूल है आपके online courses को सेल करने के लिए। तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, यहाँ पर एक सेक्शन बनाने वाले हैं गेटिंग स्टार्टेड का। तो यहाँ पे हम ले लेंगे हेडिंग। ओके, अब यहाँ पे आप हेडिंग में टाइप कर सकते हो जस्ट लाइक getting started. Okay, after that we can click on submit. तो यहाँ पे एक हेडिंग बन चुकी है। तो यहाँ पर एक सेक्शन बन चुका है जिसका टाइटल है गेटिंग स्टार्टेड। अब इस सेक्शन के अंदर हम लेक्चर्स को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमें क्लिक करना होता है ऐड चैप्टर आइटम, फिर से पॉपअप आ जाएगा। अब मान लो आप वीडियो कंटेंट डिस्प्ले करवाना चाहते हो, वीडियो लेक्चर्स हैं आपके, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा वीडियो। एक नया पॉपअप आ जाएगा। Graphy में वीडियो अपलोड करने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है Graphy में, जैसे कि आप चाहें तो चूज़ फाइल करके अपने डेस्कटॉप से वीडियो को मैनुअली अपलोड कर सकते हैं, जिसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। आप चाहो तो यूट्यूब का कोई वीडियो यहाँ पर लिंक करवा सकते हो। यूट्यूब वीडियो का सिंपली आपको लिंक यहाँ पेस्ट करना होता है। अगर आपके पास अकाउंट विमियो पे है तो विमियो का लिंक भी आप यहाँ पेस्ट कर सकते हो। स्प्राउट वीडियो है, लिंक है, एम्बेड भी कर सकते हो आप किसी वीडियो को। मेरा सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि मैं क्या करता हूँ, बेसिकली जितने भी मेरे वीडियो लेक्चर्स हैं, ऑफ कोर्स वीडियो लेक्चर्स का साइज़ बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो मैं सारे वीडियो लेक्चर्स को अपने गूगल ड्राइव में अपलोड कर देता हूँ और जब भी मैं नया कोर्स क्रिएट करता हूँ तो गूगल ड्राइव से डायरेक्टली मैं उन वीडियोस को अपने Graphy के platform पे इंपोर्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल ड्राइव का भी ऑप्शन है, ड्रॉप बॉक्स का भी ऑप्शन है। तो हम सिंपली चलते हैं गूगल ड्राइव पे, जहाँ पे ऑलरेडी मेरे पास कुछ वीडियोस पड़े हुए हैं। ओके, सो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ अपने एग्जिस्टिंग जीमेल अकाउंट में। नाउ जैसे ही आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे, यहाँ पर गूगल ड्राइव के सारे फोल्डर्स फैच हो जाते हैं। ओके, सो 14 डेज वाले कोर्स के फोल्डर में ही चलते हैं और यहाँ पे जो इंट्रो वीडियो है उसे मैं डायरेक्टली इंपोर्ट करूंगा। सो ये है वेलकम टू दी कोर्स वाला एक लेक्चर, सिंपली सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, सो इसका साइज है 77.13 MB। After that we can click on import और गूगल ड्राइव से डायरेक्टली ये मेरे Graphy के platform पे इंपोर्ट हो जाएगा within a few seconds like this. जो भी वीडियो का टाइटल रहा होगा वो यहाँ पर आ जाता है। आफ्टर that आप चाहें तो टैग्स वगैरह यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, multiple tags, just like SEO course, comma लगा सकते हैं इसमें हम, website ranking etcetera. After that duration वगैरह आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। Now Graphy आपके कंटेंट को किस तरह से सिक्योर करता है वो आप यहाँ पे देख लो। अब इस ऑप्शन का मतलब ये है कि जब भी कोई स्टूडेंट आपका वीडियो देखेगा, यानी वीडियो लेक्चर्स को अटेंड करेगा, तो उस टाइम पर एक डायनेमिक वाटरमार्क वीडियो के ऊपर डिस्प्ले होता है। उस डायनेमिक वाटरमार्क में यूज़र का ईमेल वगैरह डिस्प्ले होता है, यानी जो स्टूडेंट देख रहा है उसका ही ईमेल डिस्प्ले हो जाएगा। तो वाटरमार्क की हेल्प से भी पायरेसी को रोका जा सकता है। फिर यहाँ पर डिस्क्रिप्शन वगैरह दिया हुआ है, आप चाहें तो इस लेक्चर का डिस्क्रिप्शन वगैरह यहाँ पे पुट कर सकते हैं, just like this is a welcome lecture, ऐसा कुछ भी। अगर आप चाहो तो इनेबल कैप्शंस करके कैप्शंस वगैरह भी आप अपलोड कर सकते हो। फिलहाल इस ऑप्शन की हमें ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है बिकॉज इंडियन ऑडियंस हिंदी बहुत अच्छी तरह समझती है। आफ्टर दैट यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है ऑटो प्ले का, यानी जैसे ही कोई भी यूज़र कोर्स में एनरोल करता है और वो लेक्चर के ऊपर पहुँचेगा तो वो लेक्चर ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा या नहीं। सो राइट now starting का लेक्चर है, उसे हम ऑटो प्ले पे ही रखेंगे।
Available settings, always available, time based, यानी कि ये जो लेक्चर है वो हमेशा यूज़र के लिए अवेलेबल रहेगा या कुछ ही टाइम के लिए। तो आप चाहें तो टाइम के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे उस लेक्चर की अवेलेबिलिटी को करवा सकते हो। फिलहाल इसे हम रखेंगे ऑलवेज अवेलेबल। और यहाँ पर आप देख सकते हो लेक्चर आ चुका है। राइट now ये प्रोसेसिंग हो रहा है यूज़र के बेस्ट एक्सपीरियंस के लिए। बस हमें इतना ही करना होता है एंड आफ्टर that हम सिंपली सेव कर देंगे। एक पॉपअप आ जाएगा, इसमें आप सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए, दैट्स इट. तो ये लेक्चर आपका क्रिएट हो चुका है। इसी तरह से दूसरा लेक्चर आपको क्रिएट करना है सेम सेक्शन के अंदर, तो आप यहाँ पे ऐड चैप्टर आइटम पे क्लिक करोगे, फिर से आप वीडियो सेलेक्ट करो यहाँ से, आपकी गूगल ड्राइव में अगर वीडियो है तो वहाँ से अपलोड कर लीजिए या डायरेक्टली आप अपने कंप्यूटर से भी अपलोड कर सकते हो चूज़ फाइल ऑप्शन पे क्लिक करके। इसको फिलहाल हम यहाँ पे बंद कर देते हैं। अब नया सेक्शन अगर आपको क्रिएट करना है तो आपको ऐड न्यू चैप्टर पे क्लिक करना होता है। फिर यहाँ पे एक हेडिंग ले लेंगे हम। अब हेडिंग में मान लीजिए हम लिख देते हैं इंट्रोडक्शन, ओके। तो एक नया सेक्शन हमारा बन चुका है इंट्रोडक्शन का। इसके अंदर फिर आप एक नया चैप्टर ऐड कर दीजिए एंड सो ऑन। सो इस तरह से आप पूरे पूरे कोर्स के कंटेंट को यहाँ पे क्रिएट कर दोगे। अब वापस हम चलते हैं कोर्सेज वाले पेज पर। ओके, सो ये वाला कोर्स भी आप देख सकते हो अभी अनपब्लिश्ड है, अभी इसको हमने पब्लिश नहीं किया है, दैट इज़ द रीज़न यहाँ पे टैग लग के आ गया अनपब्लिश्ड, और ये हमारे लैंडिंग पेज के ऊपर डिस्प्ले नहीं होगा, यानी स्टोर पेज पे भी डिस्प्ले नहीं होने वाला है। अब जैसे इस कोर्स को आपने क्रिएट किया, देखो नीचे इसके काफ़ी सारे टैब्स आ गए, जैसे कि डिटेल्स है, कोर्स बिल्डर है, लैंडिंग पेज डिज़ाइन है, इसके बाद लर्नर्स मतलब कितने लोगों ने इस कोर्स में एनरोल किया हुआ है, फिर ये एक्सेस कोड है, फिलहाल इसकी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली हमें। अब डिटेल्स पे हम चलते हैं। तो ये बेसिकली इस कोर्स का डिटेल्स वाला पेज है जहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन पुट कर सकते हो इस कोर्स के बारे में, कोर्स की टैगलाइन आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके बाद यूज़र्स के लिए एक मैसेज आप यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हो कि भाई किस तरह से उसे इस कोर्स को यूज़ करना है या एक्सेस करना है। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे डिटेल मिल जाएगी किस डेट में इस कोर्स को क्रिएट किया गया है। आज है 24 मार्च 2022, जिस टाइम पे मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कब लास्ट मॉडिफाई किया गया है वो भी यहाँ पे डेट आएगी। मतलब आप ईच एंड एवरी सेक्शन की, ईच एंड एवरी एक्टिविटी की यहाँ पे ट्रैकिंग कर सकते हो। आफ्टर दैट अब ये है प्राइसिंग वाला सेक्शन। इस कोर्स की प्राइस आपको एक्चुअल में क्या रखनी है। So right now first of all हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है वेबसाइट। आफ्टर दैट आप यहाँ पे प्लान ऐड कर सकते हो। सो ऐड प्लान पे हम क्लिक करेंगे। अगर ये कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट आप प्रोवाइड करवाने वाले हो तो सिंपली यहाँ पे आप प्लान का नाम डाल दो, just like free for everyone, आप कुछ भी नाम यहाँ पे दे सकते हो। लिमिट कोर्स एक्सेस ड्यूरेशन, अगर आप फ्री प्रोवाइड करवा रहे हो तो क्या आप यूज़र के लिए एक लिमिट लगाना चाहते हो कि किस टाइम तक बस वो इस कोर्स को एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे तीन कंडीशंस हैं, until fix date, until specific number of days, by maximum video watch time. I am sure इस टाइप के इतने ज़्यादा हेल्पफुल ऑप्शंस किसी और एलएमएस पे आपको नहीं मिलने वाले हैं। फिलहाल इस ऑप्शन को छोड़ देते हैं। अगर आपका प्लान है वन टाइम पेमेंट चार्ज करने का तो वन टाइम पेमेंट पे आ जाइए। यहाँ पे प्लान का आप नाम रख सकते हो जस्ट लाइक कोर्स फी। इसके बाद लिस्ट प्राइस है ज़ीरो और फाइनेबल पेबल प्राइस भी है ज़ीरो। अब इन दोनों का मतलब क्या है? इन दोनों का मतलब ये है कि लिस्ट प्राइस में आप अपने कोर्स का रेगुलर प्राइस एंटर करोगे। मान लेते हैं आपने कोर्स का रेगुलर प्राइस यहाँ पे डिस्प्ले करवाया हुआ है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये।
और एक्चुअल में आप इस कोर्स को सेल कितने में करना चाहते हो तो उस प्राइस को आप यहाँ पे एंटर करोगे। तो मान लेते हैं हम कोर्स को डिस्काउंटेड प्राइस पे सेल कर रहे हैं ऑडियंस के लिए, जस्ट लाइक टू ट्रिपल नाइन, ठीक है। तो हमेशा लिस्ट प्राइस ज़्यादा होता है और फाइनल पेएबल प्राइस कम होता है, और यही एक्चुअल प्राइस है जिस प्राइस पे आप कोर्स को सेल कर रहे हो। Then after we can click on add. आप जैसे ही ऐड करोगे देखिए कोर्स का प्राइस यहाँ पे सेट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे टैक्स की काफ़ी सारी सेटिंग्स मिल जाती है। आप कितने परसेंटेज ऑफ टैक्स चार्ज करना चाहते हो, लाइक जीएसटी वगैरह अठारह परसेंट होता है online courses पे। बाकी यहाँ पे आपको कैशबैक वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाता है। फिलहाल इन सारे ऑप्शंस को मैंने इतना ज़्यादा यूज़ अभी किया नहीं है क्योंकि शायद ये मेरे लिए इतने ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शंस नहीं है, बट आप यूज़ कर सकते हो क्योंकि Graphy में सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, बट अदर एल एम एस में नहीं मिलते हैं। ना यहाँ पे चेकआउट पेज के लिए दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं, परचेज विथ कार्ट फंक्शनैलिटी और पहला ऑप्शन दिया हुआ है सिंगल कोर्स चेकआउट। इन दोनों का मतलब क्या है? इन दोनों का मतलब ये है कि अगर परचेज विथ कार्ट फंक्शनैलिटी आप करोगे तो मान लीजिए आपके दो या तीन या चार कोर्सेज हैं, तो यूज़र एक एक करके सारे कोर्सेज को पहले कार्ट में ऐड कर लेगा, उसके बाद चेकआउट कर सकता है। मतलब एक टाइम पे मल्टीपल कोर्सेज को परचेज कर सकता है। वेयर सिंगल कोर्स चेकआउट में यूज़र एक टाइम पे एक ही कोर्स को परचेज करेगा। तो फिलहाल मेरे लिए तो सबसे हेल्पफुल ऑप्शन यही होता है सिंगल कोर्स चेकआउट, क्योंकि जितना फास्ट चेकआउट प्रोसेस यूज़र के लिए आप दोगे उतने ही ज़्यादा सेल्स के चांसेस होते हैं। कार्ट अबेंडनमेंट को हम यहाँ पे कम कर सकते हैं। आफ्टर that आप कोर्स की कैटेगरी यहाँ पे एंटर कर सकते हो, जैसे कि एसईओ कोर्स है, that means ये कहीं ना कहीं डेवलपमेंट और आईटी में आता है, तो मैं यहाँ पे एंटर करूँगा डेवलपमेंट एंड आईटी। आप कैटेगरीज वगैरह यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, सब कैटेगरीज भी आप यहाँ पे बना सकते हो। At last we can click on save. Okay, अब स्क्रॉल अप कर लेते हैं। नाउ अब यहाँ पे दिया हुआ है पेजेस, तो ये बेसिकली आपके इस पेज का यूनिक यूआरएल है, यानी इस कोर्स का यूनिक यूआरएल है, जिसे हम स्लग भी कह सकते हैं। W P C L S dot com के बाद फॉरवर्ड स्लैश आएगा, इसके बाद ये स्लग ऐड हो जाएगा। तो फिलहाल इसको एज इट इज़ छोड़ने से हम यहाँ पे छेड़ने वाले नहीं हैं। फिर यहाँ पे कोर्स का टाइटल है। अगर आप अपने इस कोर्स का एसईओ अच्छा करना चाहते हो तो यहाँ पे आप पेज टाइटल वगैरह पुट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन पुट कर सकते हो, कोर्स के कीवर्ड्स वगैरह आप यहाँ पे पुट कर सकते हो जिसके लिए ये कोर्स रैंक कर जाए गूगल पे और अदर सर्च इंजन्स पे। तो ये सारे फीचर्स Graphy आपको प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे कोर्स सक्सेस पेज है। बेसिकली इन सारे ऑप्शंस को हमें यहाँ पे टच करने की ज़रूरत नहीं है, बट ये सारे ऑप्शंस काफ़ी हेल्पफुल हैं। जब आपका ऑनलाइन कोर्स का बिजनेस ग्रो कर जाएगा तो हो सकता है आपको इन सारे ऑप्शंस की यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। कोर्स बिल्डर में तो बेसिकली हमारा सेम कोर्स बिल्डर की स्क्रीन ओपन हो जाती है। सो अब आपको एक काम करना होता है, जब सारे लेक्चर्स आपके रेडी हो जाते हैं, आप सारे लेक्चर्स को सेव कर देते हो, उसके बाद आपको इस कोर्स को पब्लिश करना होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया होता है पब्लिश कोर्स का। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये आपसे कंफर्मेशन मांगेगा, are you sure you want to publish. आप जैसे ही पब्लिश कर दोगे तो ये कोर्स आपके फ्रंट पेज पे परचेज करने के लिए अवेलेबल हो जाएगा। फिलहाल इसको पब्लिश मैं नहीं करने वाला हूँ।
ओके, वापस हम फिर डिटेल्स वाले पेज पे चलते हैं। नाउ अब ये है लैंडिंग पेज का ऑप्शन, यानी कि आप इस पर्टिकुलर कोर्स का लैंडिंग पेज डिज़ाइन कर सकते हो। सो राइट now इस एरो पे हम क्लिक करते हैं। सो ये है वो इंटरफेस जहां से आप इस पर्टिकुलर कोर्स का लैंडिंग पेज डिज़ाइन कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे फीचर्ड इमेज बाय डिफॉल्ट आ जाएगी। ये सारे वेरिएबल्स हैं जो डायनेमिकली कोर्स के टाइटल को, कोर्स की टैगलाइन को, स्टार रेटिंग्स को, number of learners enrolled, language, instructor सबको फैच कर लेते हैं। तो फिलहाल अगर आप यहाँ पे इन सारे ऑप्शन को टच नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, because Graphy automatically सारी चीज़ें आपके लिए कर देता है, यानी कि एक डिफ़ॉल्ट लैंडिंग पेज आपके लिए बना करके देगा। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, Course Landing Page में और होम पेज में डिफरेंस है। तो ये W P C L S dot com basically आप कह सकते हो कि मेरी वेबसाइट का मेन पेज है, जहाँ पे मैंने अपने बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है और जितने मेरे कोर्सेज उन सब की मैंने लिस्टिंग करा रखी है। बट एक्चुअल में अगर हम बात करें इंडिविजुअल कोर्स पेज की, जैसे कि मैं मान लीजिए इस एनरोल नाउ पे क्लिक करता हूँ इस वाले कोर्स पे, तो इसका एक इंडिविजुअल पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि ये एक इंडिविजुअल पेज है जहाँ पे three four nine nine rupees WordPress freelancing course का प्राइस है। तो ये एक इंडिविजुअल पेज कहलाता है जहां पर हम कोर्स के बारे में कंटेंट पुट कर सकते हैं, कोर्स के रिव्यूज़ पुट कर सकते हैं, ताकि हम यूज़र्स को या जो भी वेबसाइट विजिटर्स हैं उन्हें कन्विंस कर सकें कोर्स को परचेज़ करने के लिए। कोर्स का सिलेबस वगैरह आप यहाँ पे डिस्प्ले करवा सकते हो। काफ़ी सारी और भी चीज़ें हैं जो आप पर्टिकुलर कोर्स के लैंडिंग पेज पर डिस्प्ले करवा सकते हो। तो सेम चीज़ हम यहाँ पर भी कर रहे हैं। Course Landing Page का मतलब ये है कि आप इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए ही कंटेंट क्रिएट कर रहे हो। तो लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए प्लेस होल्डर मिलता है, इन्फॉर्मेशन है, करिकुलम के लिए यहाँ पे एक सेक्शन दिया हुआ है, बट ये सारी चीज़ें Graphy बाय डिफॉल्ट आपके लिए ऑलरेडी पुट कर देता है। तो फिलहाल इसको भी हम यहाँ पे कस्टमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है, बट आप ऑलवेज अपनी नीड के अकॉर्डिंग लेफ्ट हैंड साइड पर ड्रैग एंड ड्रॉप करके इन एलिमेंट्स को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। So we need to jump on information page. Okay, after that learners, कितने लोगों ने इस कोर्स में अभी तक एनरोल किया हुआ है उन सब की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। अभी मैं आपको अपने रियल लर्नर्स भी दिखाने वाला हूँ कितने लोगों ने मेरे सारे कोर्सेज में एनरोल किया हुआ है। देन आफ्टर सब्सक्रिप्शन है, एक्सेस कोड्स है, सर्टिफिकेट्स एंड रिलेटेड प्रोडक्ट्स है। फिलहाल ये सारे ऑप्शंस मैं यूज़ नहीं करता हूँ, बट आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग हमेशा इसको यूज़ कर सकते हो। बैक टू कोर्सेज पे चलते हैं। ओके, आफ्टर that ये पैकेजेस है, एसेट लाइब्रेरी है। एसेट लाइब्रेरी मतलब जितना भी कंटेंट वीडियोस आपने अपलोड किया होगा वो सब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है वेलकम वाला, तो ये अंडर प्रोसेसिंग है, वीडियो टाइप है, इसको मैंने अपलोड किया हुआ है, किसने अपलोड किया मेरा नाम यहाँ पे आएगा, डेट किस डेट में अपलोड किया था मैंने, सारी चीज़ें यहाँ पे आती हैं। आप चाहें तो उस कंटेंट को यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। देन आफ्टर क्विज रिव्यूज़ वगैरह हैं, यहाँ पे आप रिव्यूज़ वगैरह ले सकते हो स्टूडेंट्स से। Assignments आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, यानी जो भी आपने अपने कोर्सेज में Assignments को क्रिएट किया होगा यूज़र के लिए वो सारे Assignments यहाँ पे डिस्प्ले होते हैं। Live Tests का यहाँ पे सेक्शन दिया हुआ है, लाइव क्लासेस का है। जितने भी लोग आपके कोर्सेज पे रेटिंग्स और रिव्यूज़ को ड्रॉप करेंगे वो सब आपको यहाँ पे दिखाई देगी। फिलहाल मैं you know W P C L S पे रेटिंग्स नहीं लेता हूँ, मैं मोस्टली गूगल पे जा कर के रेटिंग्स लेता हूँ। अब हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है यूज़र्स, इस पर हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली पांच टाइप के यूज़र्स एग्जिस्ट करते हैं। लर्नर्स यानी स्टूडेंट्स जो लर्न करने आ रहे हैं कोर्स को, एडमिन्स जो कोर्स का एडमिन हो सकता है, वेबसाइट का एडमिन हो सकता है, इंस्ट्रक्टर्स जो बेसिकली पढ़ाने आने वाले हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड करने वाले हैं, एफिलिएट्स यानी जो लोग कोर्स को प्रमोट करते हैं अपने सोशल मीडिया platform पे और अदर ऑडियंस को, जिसकी हेल्प से आपके कोर्स की सेल बढ़ सकती है, और सब्सक्राइबर्स का मतलब जिन्होंने सिर्फ अकाउंट क्रिएट कर लिया but they are not learners, they are not admin. तो हमारा काम मोस्टली पड़ता है लर्नर से। Now let's click on learners. अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये वो सारे लोग हैं जिन्होंने मेरे कोर्सेज में एनरोल किया हुआ है। टोटल अभी तक तीन हज़ार चार सौ सतहत्तर लोगों ने एनरोल किया है मेरे इस W P C L S dot com website पर। और यहाँ पे जितने भी मेरे कोर्सेज हैं सारे कोर्सेज का यहाँ पे डेटा आता है। आप चाहें तो रिकॉर्ड्स को फ़िल्टर भी कर सकते हैं। आप मतलब आप चाहते हो कि सिर्फ उन लोग का डेटा आए जिन्होंने 14 डेज़ वाले वर्डप्रेस मास्टरी कोर्स में एनरोल किया हुआ है, तो ये है ऐड फिल्टर्स। अब यहाँ पे देखो कितने सारे फिल्टर टाइप आते हैं। साइंड अप है, लास्ट लॉगिन कब यूज़र ने किया, एनरोल्ड कब किया, नहीं एनरोल किया किसी कोर्स में, तो आप उन सारे यूज़र्स को भी चेक कर सकते हो। जिनका वेरीफाइड ईमेल है, जिनका वेरीफाइड मोबाइल है, तो वो सारे यूज़र्स का डेटा आप यहाँ पे बहुत ईजिली फ़िल्टर कर सकते हो। सो let's say मैं यहाँ पे चेक करूँगा उन सभी लोगों को जिन्होंने मेरे 14 डेज़ वाले कोर्स में एनरोल किया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए एनरोल्ड इन आ गया। आप चूज़ करते हैं हम यहाँ पे किसी भी कोर्स में या सिर्फ स्पेसिफिक कोर्स में एनरोल किया हुआ है, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं स्पेसिफिक कोर्स और यहाँ पर हम टाइप करेंगे 14, तो ये अपने आप फैच कर लेगा वर्डप्रेस 14 डेज़ कोर्स। इसके बाद जैसे ही हम सर्च करेंगे तो जितने भी लोगों ने 14 डेज़ वाले कोर्स में एनरोल किया है उनका डेटा यहाँ पे फिल्टर आउट हो जाएगा। और आप देख सकते हो अब लर्नर्स कितने हैं, 3201, मतलब कम हो गए, यानी 3200 लोगों ने सिर्फ 14 डेज़ वाले कोर्स में एनरोल कर रखा है। हो सकता है इन लोगों ने अदर कोर्सेज में भी एनरोल किया हो, बट 14 डेज़ वाले कोर्स में ये सारे लोग ऑलरेडी एनरोल्ड हैं। तो बाकी और भी काफ़ी सारे यहाँ पे फिल्टर्स वगैरह आपको अवेलेबल हो जाते हैं। आप सिंपली इनके अकॉर्डिंग अपने you know audience को फिल्टर आउट कर सकते हो। अलॉन्ग विद that अगर आप चाहते हो इन सारे ऑडियंस को, इन सारे स्टूडेंट्स को एक्सपोर्ट करना, तो आप सी एस वी फाइल में एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। ये एक्सपोर्ट वाला सेक्शन, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये पॉपअप आएगा। इसमें आपसे पूछा जाएगा कि एक से दस हज़ार तक के स्टूडेंट्स को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हो। ऑफ कोर्स आपको याद होगा जो हमारा बेसिक प्लान है उसमें हम दस हज़ार स्टूडेंट्स को एनरोल करवा सकते हैं। दैट इज़ द रीज़न यहाँ पर रेंज दी हुई है, एक से सिर्फ दस हज़ार स्टूडेंट्स तक ही मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। तो सिंपली हम एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे देखो एक, एक मैसेज आ गया, you will be notified by email once your file is ready, यानी एक्सपोर्ट फाइल अभी बैकएंड में रेडी हो रही है, जैसी रेडी हो जाएगी मुझे एक ईमेल आ जाएगा। अलॉन्ग विद that मैं चाहूँ तो रिपोर्ट्स में जा करके और यहाँ पर दिया हुआ डाउनलोड्स, सो इस डाउनलोड वाले सेक्शन में जा करके हम उस सी एस वी फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। सो आप यहाँ देख सकते हो 24 मार्च को ये फाइल रेडी हो चुकी है। सिंपली डाउनलोड रिपोर्ट पे हम क्लिक करेंगे और सी एस वी फॉर्मेट में ये पूरा डेटा डाउनलोड हो जाता है। तो ये भी काफ़ी कमाल का फीचर है। अब फिर से वापस लर्नर्स पे चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि लर्नर्स की प्रोफाइल के साथ आप किस किस टाइप के चेंजेस और मैनिपुलेशंस कर सकते हो। सो यहाँ पे सर्च बॉक्स में मैं अपना ही एक प्रोफाइल सर्च कर लेता हूँ जो ऑलरेडी मैंने बना रखा है SaddamKassim के नाम से। ओके, इसे ओपन कर लेते हैं। जैसे आप देखिए इस पर क्लिक करोगे इसका इंडिविजुअल पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे आप चाहो तो किसी भी लर्नर को डिलीट कर सकते हो। स्क्रॉल डाउन आप करोगे यहाँ पे तो ऑप्शन मिलता है I agree to delete learner profile. मान लीजिए कोई ऐसा स्टूडेंट है जो बदतमीज़ी कर रहा है या फिर कोर्स के अकॉर्डिंग सही नहीं है या स्पैमिंग करने आया है, तो उस केस में आप उसका प्रोफाइल यहाँ से डिलीट कर सकते हो। अलॉन्ग विद that आप चाहें तो उसका फ़ोन नंबर यहाँ पे चेंज कर सकते हो। यूज़र का आप रोल भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो। मान लीजिए कल को जो स्टूडेंट आया उसको आपको एडमिन बनाना है तो आप एडमिन उसे बना सकते हो, सब एडमिन है या सुपर एडमिन है। फिलहाल उसको स्टूडेंट ही रहने दीजिए, बट ये सारे ऑप्शंस मैं आपको एक्सप्लोर करके दिखा रहा हूँ। आप यूज़र का स्टेट और लैंग्वेज वगैरह भी यहाँ से सेट कर सकते हो। देन आफ्टर यहाँ पे दिया हुआ है number of logins, that means इस यूज़र ने कितनी बार W P C L S dot com website पर लॉगिन किया है। तो फिलहाल मैंने इस ईमेल अकाउंट से hero one at W P class live dot com से एक बार भी लॉगिन नहीं किया है, दैट इज़ द रीज़न यहाँ पे जीरो आ रहा है। और कितने डिफरेंट डिवाइस से लॉगिन किया उसका भी काउंट यहाँ पे आता है। तो ये भी ट्रैकिंग आप बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो। यूज़र का पासवर्ड आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो। तो इसी तरह से काफ़ी हेल्पफुल ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलते हैं Graphy के platform पर। देन आफ्टर हम चलते हैं कोर्सेज वाले सेक्शन पे। अब यहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हो कि ये पर्टिकुलर यूज़र किस कोर्स में एनरोल्ड है। सो राइट now मैंने 14 डेज में खुद को एनरोल किया हुआ था। ये थंबनेल है, कोर्स का टाइटल है। अब यहाँ पे आप देखो स्टेटस दिया हुआ है, प्रोग्रेस है, टाइम स्पेंड है। तो ये ट्रैकिंग भी आप बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो, यानी इस पर्टिकुलर यूज़र ने कितना कोर्स कंप्लीट कर लिया है और कितने नंबर ऑफ आवर्स इसने हमारे कोर्सेज पे स्पेंड किया हुआ है, मतलब कितना टाइम तक इसने वीडियोस को देखा है, तो वो भी रिपोर्ट यहाँ पे आ जाती है। नाउ आप चाहो तो इस पर्टिकुलर यूज़र के अकाउंट से इस कोर्स को रिमूव भी कर सकते हो। आप चाहो तो नया कोर्स भी ऐड कर सकते हो इस पर्टिकुलर यूज़र के अकाउंट में, यानी आप इस यूज़र को एनरोल करवा सकते हो किसी दूसरे कोर्स में मैनुअली। यहाँ पे आप देखो एनरोल का बटन दिया हुआ है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे एक पॉपअप आएगा। अब किस कोर्स में एनरोल करवाना है उसका नाम आप यहाँ पे सर्च कीजिए। जैसे कि मान लेते हैं हम यहाँ पे सर्च करते हैं ब्लॉगिंग का, तो ब्लॉगिंग मैंने टाइप कर दिया, ये ब्लॉगिंग वाला पब्लिश्ड कोर्स आ गया। अब यहाँ पे आपसे पूछेगा चूज वैलिडिटी, कब तक के लिए ये कोर्स इस पर्टिकुलर यूजर के अकाउंट में दिखने वाला है, लाइफ टाइम के लिए दिखेगा, फिक्स्ड डेट तक दिखेगा, नंबर ऑफ डेज के लिए दिखने वाला है, या maximum number of viewing hours के अकॉर्डिंग रहेगा। फिलहाल इसको हम छोड़ते हैं लाइफ टाइम वैलिडिटी। अगर आप यूज़र को नोटिफाई करना चाहते हो वेब पुश नोटिफिकेशन के थ्रू या मोबाइल पुश नोटिफिकेशन के थ्रू, तो आप यहाँ पे इन दोनों ऑप्शंस को सेलेक्ट कर दोगे। तो ये ऑप्शन आप देखना किसी दूसरे एलएमएस में आपको नहीं मिलेगा, बट Graphy में मिलता है। मतलब यूज़र को नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा ब्राउज़र पे और मोबाइल डिवाइस पर।
एट लास्ट हम कंफर्म कर देंगे तो ये कोर्स भी देखो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है Graphy में कि आप मैनुअली भी किसी यूज़र को पर्टिकुलर कोर्स में एनरोल करवा सकते हो। आफ्टर that ये है परचेज हिस्ट्री, इस यूज़र ने कब परचेज किया होगा कोर्स को, तो बेसिकली परचेज हिस्ट्री यहाँ पे नहीं आ रही है because मैंने मैनुअली इस अकाउंट को क्रिएट किया था और एनरोल करवाया था कोर्सेज में। अब वापस हम चलते हैं बैक टू लर्नर्स पे। ओके, इसी तरह से आप चाहें तो और भी एडमिन्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं, इंस्ट्रक्टर्स आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, that is completely up to you. मेरे इस अकाउंट में मैं सिर्फ एक ही एडमिन बना सकता हूँ। यहाँ पे मैसेज भी लिख करके आ रहा है एडमिन अकाउंट्स लिमिट सिर्फ वन है। नाउ अब हम चलते हैं एंगेजमेंट पे। एंगेजमेंट में आपको मिलेगा पब्लिक फोरम। जितने भी लोगों ने आपके कोर्स लेक्चर्स के ऊपर कमेंट्स किया होगा, उन्हें कुछ हेल्प वगैरह चाहिए होगी, तो वो सारा डेटा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। जैसे आप देख सकते हो एक यूज़र ने यहाँ पे ऑलरेडी कमेंट किया हुआ था मेरे किसी लेक्चर पे, mobile view and computer view of WordPress are different, how to fix this issue kindly say sir, है ना। तो इस टाइप से आप चाहें तो यूज़र को यहाँ पर भी सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हो, कमेंट करके आप यहाँ पे उसे रिप्लाई कर सकते हो। तो कस्टमर सपोर्ट के लिए भी काफ़ी अच्छे फीचर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। आप चाहें तो कोर्स वाइज भी सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हो अपनी ऑडियंस को। राइट now 14 days वाले कोर्स पे अभी तक 474 लोगों ने कॉमेंट्स किया हुआ है, जिसमें से 303 एक्टिव लर्नर्स हैं। लास्ट एक्टिविटी 9 घंटे पहले हुई थी। इसी तरह से वर्डप्रेस फ्रीलांसिंग मास्टरी कोर्स पे 107 लोगों ने अभी तक अपनी क्वेरीज को पूछा है, 62 एक्टिव लर्नर्स हैं एंड सो ऑन। बाकी मैसेंजर वगैरह फिलहाल मैं यूज़ नहीं करता हूँ। ये दो ही चीज़ें काफ़ी है मेरे ऑडियंस को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, public forum and course wise. After that design वाला मैं पार्ट आपको ऑलरेडी दिखा ही चुका हूँ। नाउ डिज़ाइन में एक पार्ट है हमारा लैंडिंग पेज का, कि मेन आप ये वाला जो पेज है W P C L S dot com पर जो लैंडिंग पेज है या आपका जो भी डोमेन होगा उस पर जो मेन पेज होगा वो कहाँ से आप डिज़ाइन करोगे। तो इसके लिए आप देखो डिज़ाइन के अंदर आपको जाना होता है वेबसाइट पर। ओके, सो राइट now दो थीम्स आपको मिलती हैं, एक थीम वन है जो कि डार्क थीम है, एक थीम टू है जो कि लाइट थीम है। यहाँ पर कुछ पेजेस हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट क्रिएटेड होते हैं, जैसे ये होम पेज है। अब अगर आपको होम पेज का डिज़ाइन चेंज करना है तो कस्टमाइज पे आपको मिलेगा design option, let's click on it. आप जैसे इसे क्लिक करोगे डिज़ाइनिंग पैनल यहाँ पे ओपन हो जाता है, सिमिलर होगा जैसा आपका Course Landing Page डिज़ाइन करने के लिए अवेलेबल था। तो यहाँ पर आप जा करके अपने पूरे के पूरे पेज को डिज़ाइन कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारे विजेट्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, उन विजेट्स को आप यूज़ करके इस पूरे के पूरे पेज को डिज़ाइन कर सकते हो। बट आपको कोशिश ये करनी है कि जो कुछ भी डिज़ाइनिंग आप करें वो गूगल क्रोम ब्राउज़र पे करना। देखो यहाँ पे मैसेज भी लिख करके आ रहा है, works best in Google Chrome. Right now मैं तो मोजिला फायरफॉक्स यूज़ कर रहा हूँ, बट आप जब भी डिज़ाइनिंग वगैरह कंप्लीट करोगे इस पूरे पेज की तो वो आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे ही करनी है। जब सारे चेंजेस, सारा कंटेंट आप यहाँ पे पुट कर दोगे, इसके बाद सिंपली आप इसको यहाँ से पब्लिश कीजिएगा। राइट now यहाँ पे अनपब्लिश आ रहा है बिकॉज मेरा पेज ऑलरेडी पब्लिश्ड है, बट आप सेव करके पब्लिश कर दोगे तो वो पेज लाइव हो जाएगा। इसी तरह से और भी पेजेस की यहाँ पे देखिए लिंक दिए होते हैं। इस टैब को बंद करते हैं।
जैसे Course Landing Page का डिज़ाइन आप यहाँ चेंज कर सकते हो, चेकआउट सक्सेस पेज है यहाँ पर, कॉन्टैक्ट पेज के ऊपर अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप पुट कर सकते हो by just clicking on this design option, और काफ़ी सारे और भी पेजेस यहाँ पे दिए हुए हैं। आफ्टर that page builder है यहाँ पे। पेज बिल्डर में जाकर के आप नया कस्टम पेज ऐड कर सकते हो। मान लीजिए आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन से अपना खुद का पेज ऐड करना है तो उसके लिए न्यू पेज पे जाके आप अपना खुद का एक कस्टम पेज ऐड कर सकते हो। Then after mobile apps का ऑप्शन है। अब मान लीजिए आपको Graphy का Mobile App यूज़ करना है अपनी ऑडियंस के लिए, तो उसके लिए आपके पास गूगल प्ले स्टोर का अकाउंट होना चाहिए। जब आप ऐप को अपने स्टोर में अपलोड कर दोगे तो उस ऐप का लिंक आपको यहाँ पर पुट करना होता है। बाकी ऐप के ऑप्शंस आपको यहाँ पर काफ़ी सारे मिल जाते हैं जो आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पे स्टोर इमेज का स्लाइडर भी है, छः सौ बाई चार सौ पिक्सल इसकी भी यहाँ पे डायमेंशन रहने वाला है। यहाँ पर आप चूज़ करोगे लैंग्वेज। एक्चुअल में आपका जो कोर्स की लैंग्वेज है, platform पे लैंग्वेज वगैरह आप यूज़ करने वाले हो वो कौन सी लैंग्वेज है, तो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, इंग्लिश, हिंदी, जिस भी लैंग्वेज में आप कोर्स वगैरह बनाते हो। फिलहाल इस ऑप्शन को भी एज इट इज़ छोड़ देते हैं। अब हम चलते हैं मार्केटिंग वाले सेक्शन पे। मार्केटिंग में देखिए आप यहाँ पे ब्लॉग्स दिया हुआ है, प्रोमो कोड्स हैं, वॉलेट्स एंड क्रेडिट्स हैं, रेफर एंड अर्न है एंड एफिलिएट सेटिंग्स है। ब्लॉग्स वाले सेक्शन में Graphy में आपको ये ऑप्शन मिल जाता है कि आप चाहें तो अपने कोर्सेज के लिए ब्लॉगिंग कर सकते हैं, मतलब इंटीग्रेटेड ब्लॉग सेक्शन ऑलरेडी है यहाँ पे। सिंपली आप न्यू ब्लॉग पे क्लिक करो और आप ब्लॉग वगैरह राइट कर सकते हो, ताकि Graphy उस ब्लॉग को बूस्ट करेगा, सर्च इंजन्स पे रैंकिंग हो सकती है जिसकी हेल्प से आपकी कोर्स की सेल्स बढ़ सकती हैं। तो blogging is also a very powerful tool for increasing the sales of your online courses. फिर यहाँ पे दिया हुआ प्रोमो कोड का ऑप्शन, आप चाहें तो कस्टम प्रोमो कोड्स क्रिएट कर सकते हैं अपनी ऑडियंस के लिए, ये भी सेल बढ़ाने में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। वॉलेट्स एंड क्रेडिट्स का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है जो कि आपको किसी अदर एलएमएस पे नहीं मिलने वाला है। रेफर एंड अर्न का भी ऑप्शन है, यानी कोई भी यूज़र अगर आपके कोर्स को रेफर कर देता है तो वन टाइम उसको आप कमीशन प्रोवाइड कर सकते हो या कुछ भी आप उसको you know award वगैरह प्रोवाइड कर सकते हो। एट लास्ट एफिलिएट सेटिंग्स है, इसका मतलब ये है कि आप अपने कोर्स के लिए एफिलिएट बना सकते हो, मतलब लोग जो ऑलरेडी स्टूडेंट्स हैं वो चाहें तो आपके लिए एज अ एफिलिएट भी वर्क कर सकते हैं, वो आपके कोर्स को प्रमोट करेंगे। अगर उनके लिंक के थ्रू कोई भी कोर्स को परचेज करेगा तो आप हर सेल पे अपने ऑडियंस को, अपने स्टूडेंट को कुछ कमीशन प्रोवाइड करोगे, यानी आपके स्टूडेंट्स आपकी कोर्स की मार्केटिंग भी कर सकते हैं। तो ये भी एक इंटीग्रेटेड एफिलिएट मार्केटिंग सिस्टम है जो आपको किसी अदर एलएमएस पे तो मिलेगा नहीं, कभी नहीं मिलने वाला है, बट Graphy में आपको ये ऑप्शन भी प्रोवाइड किया जाता है। मतलब Graphy आपकी हर तरह से हेल्प करता है कोर्स की सेल्स को इंप्रूव करने के लिए। तो राइट now मैंने अट्ठाईस परसेंट का यहाँ पे कमीशन रेट सेट किया हुआ है, यानी मान लीजिए अगर किसी ने मेरा कोर्स चौंतीस सौ निन्यानवे का परचेज किया है तो उसको एक हज़ार रुपये में कमीशन प्रोवाइड करूँगा हर सेल पर। तो इस टाइप से आप पूरी सेटिंग्स वगैरह यहाँ पे कर सकते हो अपने एफिलिएट प्रोग्राम की। Okay, now let's collapse this tab.
अब इंटीग्रेशंस की बात अगर हम करें तो थर्ड पार्टी काफ़ी सारे इंटीग्रेशंस आप यहाँ पे कर सकते हो, जैसे गूगल साइट वेरिफिकेशन है वो आप यहाँ पे बहुत ईजिली वेरीफाई करके इंटीग्रेट भी कर सकते हो। सेगमेंट वगैरह यहाँ पे दिया हुआ पिकर है, इस platform को आप यहाँ पर इंटीग्रेट करा सकते हो। फेसबुक इंटीग्रेट कर सकते हो, विम्यू है, स्प्राउट वीडियो है, जेपियर है, पैबली है, काफ़ी सारे और भी platform से Third-Party platform को आप बहुत ईजिली Graphy पे इंटीग्रेट कर सकते हो अपने platform की यूजेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए। और एट लास्ट हम चलते हैं सेटिंग्स वाले टैब पे। सेटिंग्स वाले टैब में आप देख सकते हो काफ़ी सारी चीज़ें दी हैं, यहाँ पे हम पेमेंट गेटवे वगैरह भी इंटीग्रेट करेंगे। सो राइट now यहाँ पे मेरा सब डोमेन दिया हुआ है Saddam Kassim eight zero four six dot Spayee dot com. Well, पहले Graphy का नाम Spayee डॉट कॉम था जब मैंने इनके साथ एनरोल किया था, अब Graphy डॉट कॉम हो गया। तो उस टाइम पे मुझे ये सब डोमेन मिला हुआ था। मैंने अपना कस्टम डोमेन यहाँ पर लिंक कर रखा है W P C L S dot com C name की हेल्प से। तो यहाँ पे जब भी कोई यूज़र इस वेबसाइट पे आता है डायरेक्टली तो W P C L S dot com ही ओपन करता है। आफ्टर that यहाँ पे ऊपर टैब दिया हो पेमेंट का। अब पेमेंट वाले टैब में आप पेमेंट गेटवे को इंटीग्रेट करा सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने रेजर पे पेमेंट गेटवे को इंटीग्रेट किया हुआ है। आपको अलग से कोई भी प्लगइन वगैरह इंटीग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है। रेजर पे का ऑप्शन आपको ऑलरेडी मिलेगा, बस आपको सिंपली की आईडी, की सीक्रेट, वेबहुक सीक्रेट वगैरह यहाँ पे पुट करना होता है। तो सिंपली आपको पहले करना क्या होगा, रेजर पे डॉट कॉम पर जाइए और यहाँ पर जाकर के आप एक अकाउंट Create करोगे। सिंपली आपको साइन अप करना होता है। अगर आपका बिजनेस है तो बिजनेस अकाउंट बनाइए, अगर आप इंडिविजुअली वर्क करते हो तो इंडिविजुअल अकाउंट आप Create कर सकते हो। That's completely up to you. जैसे ही आपका अकाउंट अप्रूव हो जाएगा तो आपको की आईडी और की सीक्रेट प्रोवाइड हो जाता है, वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना होता है and then just click on save. तो रेजर पे पेमेंट गेटवे आपके एलएमएस में क्विकली इंटीग्रेट हो जाता है। आफ्टर that यहाँ पर सिक्योरिटी वाला टैब दिया हुआ है जिसमें आप अपने platform को, अपने courses की सिक्योरिटी के लिए काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे कर सकते हो। जैसे ये है डायनेमिक वाटरमार्क सेटिंग्स वगैरह है। इसके अलावा यहाँ पे वीडियो एनकोडिंग के लिए देखिए ऑप्शन वगैरह दिया हुआ है। तो काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको अपने कोर्स के कंटेंट को सिक्योर करने के लिए। फिर यहाँ पे ईमेल्स वाला सेक्शन है, आप चाहें तो अपना ईमेल वगैरह यहाँ पे चेंज कर सकते हो। Just like reply to email address है, सपोर्ट ईमेल एड्रेस अगर आपको चेंज करना है वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। नोटिफिकेशन के लिए कोई स्पेशल ईमेल है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। और यहाँ पे आप इनेबल भी कर सकते हो किस किस मेल पे नोटिफिकेशन जाना चाहिए। Welcome email जाएगा, फॉरवर्ड पासवर्ड ईमेल जाएगा, काफ़ी सारे यहाँ पे ट्रिगर्ड ईमेल के लिए ऑप्शंस मिल जाते हैं। देन आफ्टर कस्टम फील्ड्स और मिसलिनियस में फ़िलहाल हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। और एट लास्ट नीचे हमारे लिए दिया हुआ है अकाउंट्स वाला सेक्शन, जहाँ से आप अपनी प्रोफाइल वगैरह को मैनेज कर सकते हो। तो ये तो सबसे स्टार्टिंग वाला ऑप्शन था जो मैंने आपको दिखाया ही हुआ था। ओके, सो इस टाइप से आप एज अ एडमिन अपने courses वगैरह को Create करोगे Graphy के ऊपर और उसके बाद अपने courses को सेल कर सकते हो। अब एक काम करते हैं, इस platform से हम पहले लॉग आउट कर लेते हैं। ओके, बाकी सारे टैब्स मैं यहाँ पे बंद कर दूंगा।
अभी तो हमने फ़िलहाल एज अ इंस्ट्रक्टर लॉगिन करके देखा है इस platform के ऊपर कि कैसे आप कोर्स को सेल करोगे। अब आपके स्टूडेंट को किस तरह से दिखाई देने वाला है, क्या इंटरफेस उसके सामने आएगा, अब हम वो एक्सप्लोर करेंगे। तो पहले तो एक काम करते हैं, मान लीजिए आप किसी भी ऑडियंस को, किसी भी यूज़र को इस पेज के ऊपर लाए तो वो कोर्स में जब एनरोल करना चाहेगा, मान लीजिए फर्स्ट वाला ये वाला कोर्स है, इसमें एनरोल करना है, तो सिंपली वो एनरोल नाउ पे पहले क्लिक करेगा। Okay, buy this course button पे क्लिक करेगा तो यूज़र रीडायरेक्ट हो जाएगा रेजर पे पेमेंट गेटवे पे, जहां उसे अपने कॉन्टैक्ट डिटेल वगैरह एंटर करनी होती है। डायरेक्टली पे करके वो कोर्स में एनरोल हो जाता है। अब एनरोलमेंट के बाद यूज़र को सिंपली जाना होता है W P C L S dot com website पर, या जो भी आपका डोमेन होगा उस पर विजिट करेगा, सिंपली लॉगिन करेगा और यहाँ पे हम लॉगिन कर लेते हैं अपने एग्जिस्टिंग अकाउंट में, hero one at okay, I think मैं पासवर्ड ऑलरेडी भूल चुका हूँ। देखिए पासवर्ड रीसेट का भी यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलेगा, फॉरवर्ड पासवर्ड। सो मैंने पासवर्ड रीसेट कर लिया है। Now let's click on login. Okay, देखिए मैं सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पे कंफर्मेशन मैसेज भी आ गया। अब ये है स्टूडेंट का इंटरफेस, यानी आपका स्टूडेंट जब लॉगिन करेगा तो उसको एक्चुअल में क्या दिखने वाला है। जैसे ही यूज़र लॉगिन कर लेता है तो यहाँ पे टॉप पे उसको माई कोर्सेज का एक मेन्यू दिखाई देगा। जैसे ही यूज़र इस पर क्लिक करेगा तो जितने भी कोर्सेज में यूज़र ने एनरोल कर रखा है वो सारे कोर्सेज की लिस्ट यहाँ पे आ जाती है ग्रिड व्यू में। अब हम सिंपली चलते हैं 14 डेज वाले कोर्स पे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा यूज़र के लिए और यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड पे बेसिकली ये लेक्चर है, राइट हैंड साइड पे उसका वीडियो प्ले हो जाएगा। इसी तरह से काफ़ी सारे और भी यहाँ पे लेक्चर्स वगैरह दिए हुए हैं। अभी राइट now मेरा इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है, that is the reason ये राउंड एंड राउंड हो रहा है। तो इस टाइप से यूज़र सारे कोर्स के लेक्चर्स को यहाँ पे अटेंड कर सकता है। अलॉन्ग विद that जितनी भी फाइल देखी मैंने यहाँ पे डाउनलोड के लिए भी यूज़र को फाइल दी हुई है, लाइक एलिमेंटर डाउनलोड कर सकता है डायरेक्टली, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है, मतलब ये फाइल डाउनलोड वाला ऑप्शन है। और काफ़ी सारे यहाँ पे और भी लेक्चर्स वगैरह दिए हुए हैं जिसको one by one user visit करके सिंपली कोर्स के कंटेंट को वॉच कर सकता है। अगर स्टूडेंट को कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन होती है तो आप देखो टॉप पे यहाँ दिया हुआ डिस्कस का बटन, जैसे इस पे क्लिक करेगा यूजर तो ये डिस्कशन वाला सेक्शन आ गया। यहाँ पे अपना कमेंट वगैरह ड्रॉप करके सिंपली पोस्ट कर देगा और ये क्वेरी एडमिन को रिसीव हो जाती है। अगर ये लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा तो सिंपली कंप्लीट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने पे ये लेक्चर मार्क एज कंप्लीट भी हो जाता है। बट किसी भी लेक्चर को बार बार रिपीट करके भी देखा जा सकता है। सो आपने देखा कितने सारे फीचर्स हैं Graphy platform के ऊपर जो आपको किसी अदर एलएमएस पे नहीं मिलते हैं, और यही रीज़न है कि मैं Graphy यूज़ करता हूँ बट अदर एलएमएस को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करता। This is not over yet. अभी सिर्फ आपने ये जाना है कि कौन सा एलएमएस बेस्ट है जिसके ऊपर आप कोर्स के कंटेंट को अपलोड कर सकते हो और वो एलएमएस इंडियन पेमेंट गेटवेज को सपोर्ट भी करता है। अब कोर्स सेल करना है, that means आपको एड्स वगैरह रन करने पड़ेंगे। मोस्टली लोग ये गलती करते हैं कि स्टार्टिंग में सिंपली एड्स रन कर देते हैं फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, बट सेल्स नहीं आती हैं, सिर्फ आपके पैसे ही बर्बाद होते हैं। एक्चुअल में Online Course Selling का एक बहुत बड़ा बिजनेस है।
यानी कि एक प्रॉपर स्ट्रेटजी भी आपको फॉलो करनी पड़ेगी। अगर आप सिर्फ ये सोचते हो कि ऐड चला देने से काम हो जाएगा, देन ट्रस्ट मी आपका सिर्फ टाइम और पैसा ही वेस्ट होगा, इसके अलावा सेल्स नहीं आएगी। तो आप चाहें तो मुझे हायर कर सकते हैं, मैं ऑनलाइन कोर्स सेलिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करता हूं। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी हुई हैं, आप मुझे हायर करके अपने कोर्स की सेल्स को डे बाय डे इंक्रीज करवा सकते हैं। मैं पूरी स्ट्रेटजी आपको बताऊंगा कि किस तरह से मैंने दो महीने में तीन हज़ार से भी ज़्यादा कॉपीज सेल की हैं अपने ऑनलाइन कोर्स की, और डे बाय डे ये फिगर इंक्रीज भी हो रहा है। सो बेसिकली हमारी सर्विसेज में फेसबुक एड्स इंक्लूड होते हैं, किस तरह से हमें पोटेंशियल ऑडियंस रिसर्च करनी है वो हमारे इस पूरे स्ट्रेटजी में शामिल है। साथ ही साथ में हम अदर सोशल मीडिया एड्स भी रन करते हैं, रीटारगेटिंग एड्स रन करते हैं। एनरोलमेंट के बाद ऑडियंस यानी स्टूडेंट्स के साथ किस तरह से एंगेज रहा जाता है वो हमारी स्ट्रेटजी में शामिल होता है। आप अपनी ऑडियंस को बल्क व्हाट्सएप एसएमएस सेंड करके किस तरह से एंगेज कर सकते हो, नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हो, वो भी हमारी स्ट्रेटजी में शामिल है। आप अपने स्टूडेंट्स को ऑटो एनरोल कैसे करवाओगे अपने कोर्स में। हो सकता है आपने डायरेक्टली कहीं पर और पेमेंट ले लिया है, बट पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद किस तरह से ऑडियंस या स्टूडेंट आपके प्लेटफॉर्म पे, आपके एलएमएस पे ऑटोमेटिकली कोर्स में एनरोल हो जाएगा, वो सारी चीज़ें हमारे इस पूरी सर्विसेज में इंक्लूडेड होती हैं। तो अगर आपके पास भी ऑनलाइन कोर्स है, आप अपनी सेल्स को हमारे साथ जुड़ करके इंक्रीज करवा सकते हैं। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। किसी भी तरह की क्वेरी या क्वेश्चन है, just let me know in the comment section. और अगर ये वीडियो आपके काम का था, प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा, और इसी तरह से और भी हेल्पफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।